जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं और स्वस्थ हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा भी आपके ऊपर बनी हुई है। यही मेरी हमेशा कामना रहती है और माता रानी के आशीर्वाद से और आप सभी के प्यार से आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आपको बताऊँगी कि जो है गौ सेवा करने से हमें क्या-क्या लाभ होते हैं। बहुत सारे लोगों ने आपको, आपने देखा भी होगा, बताते भी हैं लोग, कहते भी हैं कि गौ सेवा करें और उससे आपको ये बेनिफिट होगा, इस तरह का लाभ होगा। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी आपको ये चीज़ बताऊं कि जिससे जो है आपको भी लाभ उठाने को मिले। तो चाहे आप थोड़ी ही सेवा करें पर उस सेवा का आपको कितना लाभ होता है, क्या-क्या लाभ होता है, उसके लिए मैं आपको बता रही हूँ। तो मेरे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और माँ के इस प्यारे चैनल को भी Subscribe करें। साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन में पहुंच जाए और इस तरह की वीडियो आगे भी मैं आपके तक लाती रहूं। तो क्या होता है कि जब हमारे घर में जो है बीमारियां बहुत ज़्यादा होने लगती हैं या फिर कलह कलेश बहुत ज़्यादा रहता है, घर में जो है अशांति रहती है, अकाल मृत्यु होने लग जाती है और जो है आपको मृत्यु का भय रहता है, आपकी जो कुंडली है उसमें जो है कुंडली में ग्रह जो है वो आपके मजबूत नहीं है, शुक्र ग्रह आपका कमज़ोर है। शुक्र जो ग्रह होता है ये जो है दैत्य गुरु शुक्राचार्य शुक्र होते हैं। तो जो है आपका जो जैसे आप लग्जरी व्यवस्थाएं चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी जो है राजनीति में आप जाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके पास गाड़ी हो, आपके पास बंगला हो, आपको जो भी सुविधाएं चाहिए, लग्जरी लाइफ आप जीना चाहते हो, वो सारी आपकी पूर्ण होती है। गौ सेवा करने से जो है आपको ये सारे लाभ होते हैं। जो शारीरिक रोग होते हैं, जैसे कि बहुत सारे लोग बीमार रहते हैं, छोटी-छोटी बीमारियां उनको हर समय सताती रहती है, कभी उनके पैरों में दर्द हो जाता है, कभी सिर दर्द रहता है, कभी ऐसा लगता है कि बदन टूट रहा है, कभी ऐसा लगता है कि हम गोलियां खाते जाते हैं और शुगर की बीमारी हो रही है, हार्ट से जुड़ी हुई बीमारियां हो रही है, किडनी की जुड़ी हुई बीमारियां हो रही हैं, या कोई ऐसी बीमारी हो रही है, ब्लड से जुड़ी हुई बीमारियां हमारे शरीर में हो रही हैं, तो उन सारी बीमारियों से भी आपको बचाती है। गौ सेवा करने से आपको इन सारी बीमारियों का दरवाज़ा कभी देखना ही नहीं पड़ता है। कहते हैं कि अगर हम जो है अपनी जो इनकम है अगर हम बीमारियों में लगाते हैं तो वो उतना ही दुगना जो है हमारा शरीर भी नुकसानदायक होता है और जो है शरीर के अंदर वो एनर्जी भी नहीं होती है। अगर हम वही इनकम का कुछ हिस्सा गौ सेवा में दे दें या गौशाला में दान दे दें, सवा मनी दे दें या गौ माता के नाम का कुछ भी आप निकालते हो, जैसे अन्न निकालते हो या चारा निकालते हो, हरा चारा, तो वो भी ज़रूर निकालिए।
हर रोज निकालना चाहिए। दो रोटी तो गौ माता की ज़रूर अपने घर से निकालें, इससे जो है आपके घर में जो गौ माता के अंदर कहते हैं कि तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है, किसी भी देवी देवता की कृपा आपके घर से नहीं रुष्ट होती है। माता पिता की सेवा से भी बड़ा जो है पुण्य बताया जाता है और माता पिता के साथ जाके जो है सेवा करते हैं, या आपके पितृ जो हैं वो शुद्ध नहीं है, पितृ जो है आपके दोष रहता है, पितृ दोष आपकी कुंडली में है, पितृ दोष आपके घर में है, पितरों की जो है आपके घर में कृपा नहीं है, तब भी आपको जो है गौ माता की सेवा करनी चाहिए। गौ माता के लिए आप जितना हो सके उतना जो है आपने ज़रूर निकालना चाहिए, क्योंकि मनुष्य के अंदर ही ये भगवान ने एक सोचने समझने की क्षमता बनाई हुई है, दिमाग बनाया हुआ है कि क्या सही है और क्या गलत है। हमारे कर्मों का भी बहुत बड़ा रोल होता है। जब हम कर्म अच्छे करने लग जाते हैं तो बीमारियां हमारे घर से अपने आप ही दूर हो जाती हैं। कर्मों की खेती जैसी बोएंगे वैसे ही काटेंगे। जब हम अच्छे कर्म करने लग जाएंगे, कभी भी गौ माता के ऊपर डंडा ना मारें या किसी तरह का ऐसा नुकसान ना करें। जैसे कोई लोग क्या करते हैं कि गौ टपरी होती है तो उसको भगाते हैं वहाँ से, ऐसा भी नहीं करना चाहिए। अपने आप ही जो है गौ माता अपने आप चली जाती हैं, वो सौम्य रूप होती हैं। और कृष्ण भगवान कान्हा जी को तो आप जानते ही हो, उन्होंने कितनी सेवा, ग्वाले के रूप में भी उनको पूजा जाता है, माना जाता है। तो गौ माता की सेवा हमें ज़रूर करनी चाहिए। साथ में अगर आपके घर के दरवाजे पे गौ माता कभी भी आती है तो समझ लीजिए कि आपके घर में पितृदोष है। उसका साइन ये भी होता है कि आपके घर में जो है पितरों की कृपा होने वाली है, तो आप गौ माता की सेवा जरूर करिए ताकि आपके घर से पितरों की कृपा कभी भी रुष्ट ना हो। क्योंकि पितरों की जब कृपा होने लग जाती है तो अपने आप सारे काम बनने लग जाते हैं। आपके घर की जो क्रूर दरिद्रता होती है या फिर आपके घर में जो बीमारियां होती हैं, जो इनकम सोर्सेज बंद हो रहे होते हैं, सरकारी नौकरियां नहीं लग रही होती हैं, वो अपने आप भी बनने लग जाती हैं। तो ये मैंने कुछ किसी ने मेरे से कहा था कि इसके लिए ज़रूर बनाइए, जब हम गौशाला में जाते हैं तो लोग कहते ही हैं, तो इसके लिए मैंने सोचा आज एक वीडियो ज़रूर बन जाए ताकि आप सभी लोगों को भी पता चल जाए। अगर मेरी वीडियो से दस लोग भी गौ माता के लिए जो है चारा निकालने लग जाएंगे तो मेरी वीडियो अपने आप ही पूर्ण हो जाएगी। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और माँ के इस प्यारे चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें। चलिए, जय माता दी।